Hey guys, welcome back to my channel. And आज जो है हम कुछ गेम्स के बारे में बात करने वाले हैं। ये कुछ ज़्यादा अभी गेमिंग इंडस्ट्री में ज़्यादा कुछ बड़ा चीज़ नहीं हो रहा है, कुछ कुछ चीज़ें जो है काफ़ी तगड़ी तगड़ी हुई हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं यहाँ पर जो हमारा पहला है वो है mafia 4। तो mafia 4 जो है यहाँ पे अनाउंसमेंट कर दी गई है। mafia 4 अब जो है unreal engine 5 में डेवलप होने वाला है, समझ रहे हो? लाइक unreal engine 5 ज़्यादातर स्टूडियो जो है unreal engine 5 को जो है अडॉप्ट कर रही है because of like their new technology. मेरे ख्याल से जो डेमो आया था you know the Matrix Awakens का, उसके बाद से जो काफी ज्यादा स्टूडियो को जो है यहाँ पे unreal engine ने जो है अट्रैक्ट किया है। सो ज्यादातर मेजर कंपनीज जो है अपना in house you know game engine को छोड़ के जो है unreal engine को अडॉप्ट कर रही है। एंड इन्होंने कहा है कि mafia 4 जो है unreal engine 5 पे बनेगा और ये प्रीक्वल होगा उसकी ओरिजिनल ट्रियोलॉजी का। तो माफिया 1 2 3 का जो स्टोरी थी उसका प्रीक्वल रहेगा एंड उसमें सेट होगा। तो मेरे ख्याल से काफी ज्यादा मैसिव होने वाला है, कमाल के ग्राफिक्स होने वाले हैं। रिसेंटली हमने माफिया का you know remake देखा था, भाई माइंड ब्लोइंग। एंड अगर ये लोग unreal engine 5 पे बनाने वाले हैं तो mafia 4 क्या ही होगा वो तो कोई सोच भी नहीं सकता। लाइक मजा आ जाएगा। आप लोगों को बताओ कि आप लोग mafia 4 में क्या देखना चाह रहे हो। मैंने माफिया 3 खेला था, अभी मेरे को रीमेक खेलना बाकी है, तो रीमेक भी मैं बहुत जल्द खेलूंगा। मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ सीरियसली mafia 4 को unreal engine 5 पे देखने के लिए, लाइक कमाल होने वाला है। एंड उसके बाद यहाँ पे जो हमारी अगली न्यूज है वो है square enix की तरफ से। तो अचानक से पता नहीं square enix को क्या हो गया, थोड़ा सा माथा वाता चढ़ गया उनको एंड वो अपना जो है स्टूडियो सेल कर रहे हैं। स्टूडियो तो सेल कर ही रहे हैं, कर रहे हैं, साथ ही साथ वो जो है अपने जितने भी बड़े बड़े आईपीज हैं उनके वो भी सेल कर रहे हैं। लाइक Tomb Raider सेल कर रहे हैं, ड्यूस एक्स भी सेल कर रहे हैं, थीफ भी सेल कर रहे हैं। I don't know like क्या चल रहा है इनके दिमाग में आजकल। स्टूडियो एक्विजिशन जो है मेरे ख्याल से काफी ट्रेंडिंग में है। You know हमारे इलॉन भाई वो ट्विटर बाय कर रहे हैं और उससे पहले माइक्रोसॉफ्ट ने काफी सारे स्टूडियोज को बाय कर लिया था। सोनी भी यहाँ पे लगा हुआ है कि हाँ चलो खत्म करते हैं किसी दूसरे स्टूडियो को। तो लाइक ये चल रहा है। और यहाँ पे रिसेंटली square enix जो है बिकने वाला है और मेरे ख्याल से ये सोनी को बिकेगा। Not sure, rumour है, बट स्टिल ऐसा लग रहा है कि शायद सोनी को बिकने वाला है। और साथ ही साथ यहाँ पे जो उनके टॉप आईपीज हैं लाइक Tomb Raider एंड बाकी सारे गेम्स वो भी बिकने वाले हैं। किसको बिकेंगे फिलहाल इसके बारे में डिटेल तो नहीं है। क्रिस्टल डायनेमिक्स जिनके साथ मिलकर के ये लोग you know games बनाए थे इन लोगों ने, Tomb Raider जो इतना सक्सेसफुल रहा है। एंड रिसेंटली यहाँ पे क्रिस्टल डायनेमिक्स ने अनाउंस भी करा है कि अब वो अगला Tomb Raider का गेम बनाने वाले हैं और साथ ही साथ अगला Tomb Raider गेम जो है unreal engine 5 पे बनने वाला है। सो ये सारी चीजें जो हैं काफी ज्यादा शेक करने वाली है इनके डेवलपमेंट को, इनकी पूरी टीम को। किस तरीके से ये मर्जर या एक्विजिशन जो होगी वो किस तरीके से वर्क करेगा, वो आने वाले गेम्स को किस तरीके से इंपैक्ट करेगा, वो तो आने वाला टाइम ही बताएगा। बट आप लोग मुझे बताओ कि आप लोग क्या सोच रहे हो इस मर्जर के बारे में। हमारा Tomb Raider का गेम कहीं खतरे में तो नहीं पड़ने वाला इस एक्विजिशन की वजह से। एंड चलते हैं हमारे अगले न्यूज की तरफ। तो हमारी अगली न्यूज जो है वो है क्राइसिस 4 को लेकर के। क्राइसिस 4 जो है यहाँ पे हमारे हिटमैन के डेवलपर्स एंड फार क्राई 3 के डेवलपर जो है वो हैंडल करने वाले हैं। जो टीम है क्राइसिस 4 के बिहाइंड वो काफी ज्यादा you know experience team लग रही है। हिटमैन 3 काफी critically acclaimed game, Far Cry 3 legendary Far Cry game, I think अभी भी लोग उसकी बातें करते हैं। और वो टीम जो है अगर क्राइसिस 4 बना रही है तो तब तो हमारा ग्राफिक कार्ड सीरियसली फुक एकदम हवे में धुआं बन जाएगा। लाइक वो मेरे ख्याल से आने वाले तीन चार जनरेशन तक जो है कौन सा ग्राफिक कार्ड चला पाएगा, नो आइडिया। उसके बाद यहाँ पे जो बात आई है वो आ रही है Star Wars Jedi Fallen Order के सीक्वल को लेकर के। कहा जा रहा है कि ये गेम जो है वो नेक्स्ट जनरेशन ओनली होने वाला है और साथ ही साथ ये 2023 तक रिलीज नहीं होने वाला। आई मीन मैं मतलब ठीक है नए जनरेशन से तुमको थोड़ा ज्यादा प्यार आ रहा है, समझ में आता है, लेकिन हर चीज नए जनरेशन पे डालना यार ये तो करंट जनरेशन वालों के साथ नाइंसाफी हो रही है ना। बट करंट जनरेशन भी मेरे ख्याल से उसका हार्डवेयर भी 10 से 11 साल पुराना हो चुका है एंड it makes sense कि अब जो आने वाले गेम्स होने वाले हैं वो ज्यादातर जो है जो PS5 और Xbox series के कंसोल्स हैं और आने वाले इसके और भी जो वर्जन्स आने वाले हैं उन पे ही चलने वाले हैं। जैसे कि नैनोफेस्ट की अनाउंसमेंट हुई थी करंट जनरेशन के लिए, मेरे ख्याल से जो आने वाला विचर होगा वो भी मेरे ख्याल से नेक्स्ट जनरेशन के लिए होगा। तो you know चीजें जो दिख रही हैं मेरे को आने वाले टाइम में, जो भी फ्यूचर गेम्स होने वाले हैं वो सारे के सारे जो है मेरे ख्याल से नेक्स्ट जनरेशन कंसोल्स पे एक्सक्लूसिव रहेगा। तो अगर आप लोग कोई पुराना कंसोल खरीद रहे हो तो कीप इन माइंड कि फ्यूचर के लिए वो सेफ नहीं है। अभी से ही अनाउंसमेंट होने लग गया, अभी से वो लोग बता रहे हैं कि भाई भाड़ में गया लास्ट जनरेशन, हम तो नेक्स्ट जनरेशन वाले पे ही काम करेंगे। तो ऐसी सारी चीजें जो हैं वो मेरे ख्याल से करंट जनरेशन कंसोल्स के लिए जो है वो सही नहीं है। डेवलपर को मेरे ख्याल से उन मार्केट के बारे में भी सोचना चाहिए क्योंकि ज्यादातर लोगों के पास अभी भी जो है पुराने जनरेशन के कंसोल्स हैं एंड नेक्स्ट जनरेशन जो है वो उसका अडॉप्शन रेट उतना नहीं है फिलहाल के लिए। जब अवेलेबिलिटी ज्यादा होगी ऑफकोर्स उसका भी आने वाले टाइम में अडॉप्शन रेट बढ़ जाएगा। सो, ये सारी चीजें हैं। एंड यहाँ पे और बड़ी मेजर अनाउंसमेंट जो इस वीक हमें देखने को मिल रही है वो है भाई कॉल ऑफ ड्यूटी की तरफ से। भाई इसके बारे में तो बिना बात किए हो ही नहीं सकता। मतलब मॉडर्न वॉरफेयर 2 जिसके बारे में you know leaks आ रही थी, र्यूमर्स आ रहे थे कि हाँ भैया अब अनाउंसमेंट होगी, अब अनाउंसमेंट होगी, कब अनाउंसमेंट होगी, एंड फाइनली उन्होंने जो है लोगो रिवील कर दिया। और माँ कसम क्या लोगो बनाया, like nostalgic feel but new, मतलब ये बहुत कम ऐसे देखने को मिलता है। फील वही है मॉडर्न वॉरफेयर वाली, बट लाइक लोगो जो दिखाया है भाई देखने का मजा ही आ गया। हालांकि इस लोगो के अलावा, लोगो रिवील के अलावा कुछ नहीं दिखाया उन्होंने, बट मुझे लग रहा है कि कॉल ऑफ ड्यूटी जो है इस गेम से फाड़ देगा। लाइक लिटरली जो लास्ट उसके जो वैनगार्ड और दूसरे गेम्स जो चले नहीं है, मेरे ख्याल से कॉल ऑफ ड्यूटी बहुत तगड़ा कमबैक करने वाला है मॉडर्न वॉरफेयर 2 से। अब ये आने वाला टाइम ही हमें बताएगा कि कैसा होगा गेम। मैं बड़ा एक्साइटेड हूँ इसके लिए। उसके बाद गाइज यहाँ पे हमारी अगली न्यूज आ रही है वो है 2K की तरफ से। तो 2K studio जो है वो एक नए गेम पे काम कर रहा है जो कि गेम काफी हद तक सिमिलर है रॉकेट लीग की तरह, जिसका नाम उन्होंने ग्रेविटी गोल दिया हुआ है। और इसमें जो है लगभग वैसा का वैसा ही होगा जो रॉकेट लीग है। रॉकेट लीग में कार होती है, एक फुटबॉल फील्ड होता है और एक बॉल होती है। तो इस वाले गेम में ग्रेविटी गोल में क्या होगा कि ये one v one, two v two, three v three रहेगा और इसके अंदर बाइक्स रहेंगी कार की जगह एंड बॉल वगैरह रहेगी, वही सेम कॉन्सेप्ट रहेगा जो रॉकेट लीग का है। तो ये ट्रॉन वाली चीज जो है ना फ्यूचरिस्टिक वाली, ये मेरे ख्याल से काफी लोगों को पसंद आने वाला है, मुझे खुद को पसंद आएगा। एंड हमें इस साल तक जो है इस गेम का जो है हमें बीटा टेस्ट या अल्फा टेस्ट हमें देखने को मिल सकता है और ये हमारे पीसी और सारे के सारे नेक्स्ट जनरेशन कंसोल्स पे ये गेम देखने को मिलने वाला है और आने वाले टाइम में मेरे ख्याल से इस गेम के फर्स्ट लुक हमें देखने को मिल सकता है। और साथ ही साथ एक बहुत बड़ा क्लेम आया है स्पाइडरमैन 2 को लेकर के। तो जी हाँ, जो स्पाइडरमैन 2 प्ले स्टेशन का एक्सक्लूसिव गेम स्पाइडरमैन 2 में you know Miles Morales and Spiderman and Venom का जो कॉम्बिनेशन है, मेरे ख्याल से स्पाइडरमैन फैंस के लिए ये जो 3-4 साल रहे हैं लास्ट और आने वाले, ये बहुत तगड़े साल हैं। लाइक जो अनाउंसमेंट हुई है, कमाल के स्पाइडरमैन गेम्स, कमाल की स्पाइडरमैन मूवीज और साथ ही साथ जो सीक्वल आ रहा है उसमें ये कहा जा रहा है कि हम जो है स्पाइडरमैन 2 के अंदर पीटर और माइल्स के साथ जो है स्विच कर सकते हैं, कैरेक्टर स्विचिंग कर सकते हैं, जो कि बहुत बढ़िया क्लेम है। लाइक आप जो है सेम टू सेम टाइम आप माइल्स मोरालेस बन के भी स्पाइडरमैन 2 में खेल पाओगे और जिस हिसाब से एक्शंस परफॉर्म होंगे या जिस हिसाब से सिचुएशन होंगी उसके अराउंड जो है आप अपने आप को पीटर में भी बदल सकते हो। तो ये GTA 5 जैसा वाला कॉन्सेप्ट है। ऑन पेपर तो मेरे को ये लग रहा है, हालांकि आने वाले टाइम में जब गेम प्ले रिवील होगा तब हमें और अच्छे से पता चलेगा कि ये कैरेक्टर आपस में एक साथ मिल करके कैसे काम करने वाले हैं। एंड ये जो टीम वर्क होता है ना, टीम वर्क पूरे गेम में, अब अगर इसमें को-ऑप ऐड कर देंगे ना तब तो और मजा आ जाएगा। सीरियसली आप अपने फ्रेंड के साथ भी खेल पाओगे इस गेम को। तो वो करेंगे नहीं करेंगे ये तो आने वाले टाइम में, बट मेरे ख्याल से ये जो आइडिया है ना स्विचिंग का, कैरेक्टर स्विचिंग का, ये बहुत बढ़िया आइडिया है स्पाइडरमैन के गेम में। और को-ऑप भी आ जाएगा तब तो और मजा आ जाएगा। आप लोग मुझे बताओ, आप लोग क्या सोचते हो, आप लोगों का ऐसा कोई गेम चाहिए क्या जिसमें आप लाइक खुद कैरेक्टर चूज कर सको कि हाँ माइल्स बन के खेलना है या पीटर बन के? मेरे को तो बड़ा सही कॉन्सेप्ट लग रहा है। तो गाइस ये है कुछ बड़ी अनाउंसमेंट्स, न्यूज। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। हम मिलते हैं कि आपसे किसी और वीडियो में किसी और गेम्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।